राइपूर में एक व्यक्ति के पास साथ लाक रुपए का विदेशी नोट बरामत हुआ है। उसने बड़ी चालाकी से नोटों को कपड़े की गठरी में छिपा कर रखा था। जिसे किसी को शक ना हूँ लेकिन इसकी भनक पुलिस को लग गए। बताया जा रहा है कि पुलिस को पेट्रोलिंग के दोरान मुखवी से सूचना मिली थी कि गुजरात के सूरत निवासी फिरोज लखानी स्टेशन रोट के पास अहीर धर्मशाला में ठहरा हुआ है। वसंदिग्ध लग रहा है। पुलिस ने उससे पूछताच की तो सामानों के बीच एक सफेद कपड़े की गठरी मिली। पुलिस ने जब गठरी खोल कर देखा तो उसमें साथ लाख के करीब विदेशी नोट थे। या नोट अमेरिका, यूरो और सौदी अरब देश का है। सबसे जादा अमेरिका के डॉलर बरामत हुए है। आरोपी के पास इन विदेशी नोटों से जुड़े वैद कागजाद भी मौजूद नहीं थे। पुलिस ने फिरोज लखानी को गिरफतार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि आरोपी फिरोज के खिलाब राइपूर के तीन अलग-अलग थाने में 420 के मामले दर्ज हैं या तमाम थाने आजा चौक, उरला और राजेंद्र नगरह में हैं। बताय जा रहा है कि आरोपी के बेटे पर भी इस तरह के आरोप हैं। फिलहाल आरोपी ऐसे ही एक मामले की पेशी में राइपूर पहुंचा था। पल हरशन हर सच।